कोरोना काल ने सबकी कमर तोड़ दी है फाइनेंशियली। जितनी सेविंग्स थी वो इस्तेमाल हो गई, पिछले साल ही इस्तेमाल हो गई, इस साल निकालना तो बहुत मुश्किल हो गया। लोग हैंड टू माउथ के सिचुएशन पर आ गए हैं और जो भी काम मिल रहा है वो कर रहे हैं। फिल्म इंडस्ट्री का भी यही हाल है। ऐसे में फिल्म इंडस्ट्री की एक यंग Actress ने बताया है कि उसकी स्थिति बहुत ख़राब चल रही है, सेविंग्स ख़त्म हो गई है, पैसा ख़त्म हो गया है, काम है नहीं, और ऐसे में ऐसे काम उठा रही हैं बिना सोचे समझे कि बस जिससे पैसा मिल जाए और ई एम आईज निकल जाए। रोल अच्छा बुरा लंबा छोटा ये सब अभी वो नहीं देख रही है। समीक्षा भटनागर नाम की Actress जिसने हमारी वाली गुड न्यूज़ में काम किया, उन्होंने एक मीडिया को इंटरव्यू देते हुए अपनी फिनेंशियल स्थिति के बारे में खुलकर बात की है। समीक्षा ने बताया कि इनिशियली जब मैं इंडस्ट्री में आई थी तो मैंने माइंडसेट किया था कि मैं ऐसे ही हर रोज़ सास बहू सीरियल्स इस तरह के रोल्स नहीं करूँगी, मैं अच्छे रोल्स चूज़ करूँगी जिससे मेरे एज एन एक्टर होने की जो प्रोफाइल है वो बढ़े। लेकिन इस कोविड ने तो इतना तोड़ दिया कि अब वो कोई भी काम करने को तैयार है और ऐसे रोल्स भी कर रही हैं जो कुछ ही दिनों के हैं, हफ्ते भर के 10 दिन का रोल है, वो रोल्स भी वो कर रही है, क्योंकि इस वक्त उनका टारगेट चेंज हो गया है। इस वक्त वो करियर या एक्टर की प्रोफाइल के बारे में नहीं सोच सकती है, बल्कि उससे पहले उन्हें अपने घर का रेंट, ईएमआईज, इलेक्ट्रिसिटी बिल, इन सब चीज़ों के बारे में सोचना है। समीक्षा ने कहा कि डेढ़ साल से कुछ भी काम नहीं किया है, जितनी सेविंग्स थी वो भी ख़त्म हो चुकी है, अब फिनेंशियली मैं बहुत टूट गई हूँ। इधर पैसा नहीं और इधर काम नहीं, इन दोनों चीज़ों ने हालत ख़राब करके रखी है। अगले कुछ समय में अगर मुझे काम नहीं मिलेगा तो मुंबई में मेरा सस्टेन करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। समीक्षा ने कहा कि पैसा ख़त्म हो गया है, अब काम के पीछे भागना ही पड़ेगा। पहले सोचा था कि सास बहू सीरियल्स में कभी काम नहीं करूंगी, लेकिन अब जो काम आएगा वो करने के लिए तैयार हूँ, क्योंकि ये वक्त चूजी होने का नहीं है बल्कि काम पकड़ने का है। समीक्षा न्यूमरोलॉजी में बहुत बिलीव करती है, तो इसी के तहत उन्होंने अपने नाम की स्पेलिंग में कुछ चेंजेस किए, जिसके बाद सब कुछ ठीक चला, उन्हें काम भी मिला, उन्होंने पैसा भी कमाया। लेकिन इस लॉकडाउन ने सब कुछ गड़बड़ कर दिया। समीक्षा इंडस्ट्री की यंग Actress है। समीक्षा की जो कहानी है वो इंडस्ट्री के कई एक्टर्स की कहानी है। साउथ से भी कल हमें खबर आई थी कि किस तरह से साउथ इंडस्ट्री की एक पॉपुलर कॉमेडियन जिनकी उम्र 70 साल है वो तो पाई पाई की मोहताज हो गई है।